Friends, welcome to my channel Raj the YouTuber. स्वागत है आप सभी का आज 21 दिसंबर 2023 में। फ्रेंड्स, कल किसी कारणवश मैं current affairs जो कि 20 दिसंबर 2023 के थे वो अपलोड नहीं कर पाया था, तो मैं अपना कमिटमेंट पूरा कर रहा हूँ। आज मैं सबसे पहले 20 दिसंबर 2023 के current affairs को अपलोड कर रहा हूँ और आप सबके समक्ष लेकर के आ रहा हूँ। उम्मीद करता हूँ मेरी ये वीडियो आप सबको पसंद आएगी। इस तरीके के वीडियो आगे भी देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और अगर वीडियो अगर पसंद आती है तो वीडियो को लाइक भी कर दीजिए। चलिए शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, the question number one is the recently discussed Gelephu smart city project is related to. जो स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट है वो किससे रिलेटेड है? तो चलिए बात करते हैं उसके बारे में। थोड़ा सा ये इंटरेक्टिव सेशन रहने वाला है आ, मेरी साइड से, बट आने वाले टाइम पे मैं इसको लाइव सेशन में कन्वर्ट कर दूंगा तो वो फुल्ली इंटरेक्टिव हो जाएगा, यानी कि बोथ साइड्स हम लोग आपस में इंटरेक्शन कर पाएंगे। बट यहाँ पर देखिए एक ये पिक मैंने लगाई हुई है, इससे कई लोगों को आइडिया हो गया होगा कि मैं किस कंट्री की बात कर रहा हूँ। <coughs> इनका नाम है जिग्मे खेसर नामग्याल वांगचुक। ये भूटान के किंग हैं, ठीक है। और इन्होंने ही जो है अनाउंस किया है गेलेफू स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट, ये जो कि बहुत ही बड़ा एक इंटरनेशनल सिटी प्लान है, ठीक है। It has a spread over one thousand square metre square kilometre sorry on the border with Assam. Okay, यहाँ पर बहुत ही इम्पोर्टेंट फैक्ट जो रहेगा वो रहेगा कि इन्होंने जो एक जो डिसीज़न लिया है ये वाला, ये तब लिया है जब जस्ट चार दिन ही हुए थे जब यूनाइटेड नेशंस ने रिमूव किया था भूटान को लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज़ में से, ठीक है फ्रेंड्स। और एक और इम्पॉर्टेंट फैक्ट यहाँ पर आता है निकल करके, वो ये है कि भूटान रेलवे लाइन बिछेगी जो कि गेलेफू तक हो सकती है, ठीक है, और और भी आगे तक जा सकती है, जैसे कि Bhutan reach to Myanmar, Thailand, Cambodia and Singapore. तो एक कनेक्टिविटी होने वाली है जो कि काफ़ी बड़ा एक एग्रीमेंट टाइप का साइन हुआ है यहाँ पर। तो ये देखने के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट्स यहाँ पे निकल के आ रहे हैं इस गेलेफू स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट से रिलेटेड। ये सभी चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
Who has recently started the deepest Jinping underground laboratory on the earth for the discovery of dark matter? Okay friends, इस क्वेश्चन में आपने एक कीवर्ड देखा होगा, जिनपिंग। तो जैसे कि अगर इस क्वेश्चन का आंसर हमको देना है तो हम वैसे भी दे सकते हैं, अगर थोड़ी बहुत हमको current affairs या जनरल नॉलेज के बारे में हमको पता रहता है तो हम वैसे भी दे देंगे। ये इससे रिलेटेड है, जिनपिंग चाइना। ओके, ये तो हमारा एक कोरिलेशन मेथड हो गया। बाकी अगर, अगर आज हम बात करते हैं कि current affairs के बारे में, तो current affairs में चाइना ने अभी रिसेंटली एक लेबोरेटरी को इनाग्रेट कर दिया गया है, जिसका जो काम शुरू हुआ था वो 2020 में शुरू हुआ था, <clears throat> जो कि एक deepest laboratory on the earth के नाम से जानी जाती है। ठीक है फ्रेंड्स, ये सिचुएटेड है चाइना में, जिसका आप फ़ोटो इस तरीके से यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे तीन टनल टाइप की बनाई है, वन टू थ्री। ओके, यहाँ पे कुछ लोग जो आए हैं यहाँ पे वो दिखाई भी दे रहे हैं। इसके थ्रू अंदर जा कर के काफ़ी डीपली बनाया गया है ये, और ये deepest laboratory on the earth के नाम से जाना जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Recently Abdel Fattah el Sisi has been elected president of which country of the third time? लगातार तीसरी बार प्रेसिडेंट राष्ट्रपति चुने गए हैं किस कंट्री के? अब्दुल फत्ताह एल सिसी, जिनका पिक मैंने यहाँ पे लगा रखा है, ये आपको बताना है। तो फ्रेंड्स, हम बात कर रहे हैं यहाँ पे अब्दुल फत्ताह एल सिसी, जो कि इजिप्ट के थर्ड टाइम ऑफ प्रेसिडेंट रह चुके हैं और थर्ड टाइम प्रेसिडेंट इलेक्ट हुए हैं, सॉरी, और दो बार वो रह चुके हैं, तीसरी बार कंजिक्यूटिवली जो दोबारा से इलेक्ट किए गए हैं। ठीक है, और यहाँ पर ऑलमोस्ट 95% के आसपास उन्होंने वोट्स प्राप्त किए थे, जो कि एक बहुत बड़ी बात है। यहाँ पे हम बात कर लेते हैं इजिप्ट के बारे में कुछ। ठीक है, इजिप्ट के बारे में हम कुछ बात करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर जो लैंग्वेज बोली जाती है, लैंग्वेज वो बोली जाती है अरेबिक।
Okay, Arabic. And second thing is यहाँ पर जो कंट्री कोड है वो रहेगा टू ज़ीरो प्लस टू ज़ीरो। जो भी कॉन्टैक्ट नंबर्स जो रहते हैं उसके आगे जो प्रीफिक्स रहता है, हमारे इंडिया का क्या है, प्लस नाइन वन। ऐसी तरीके से इजिप्ट का रहता है प्लस टू ज़ीरो। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट फैक्ट्स मैं आपको कवर करा रहा हूँ। साथ ही में अगर हम बात करते हैं यहाँ पर कैपिटल की इजिप्ट की, तो वो है Cairo, Cairo, okay, C A I R O. And currency की बात करें तो यहाँ पर इजिप्टियन पाउंड इस्तेमाल होता है, पाउंड, इजिप्टियन पाउंड। ओके, तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स थे यहाँ अब्दुल फतेह एल सीसी जो कि प्रेसिडेंट इलेक्ट हुए हैं लगातार तीसरी बार और इजिप्ट से रिलेटेड। ओके, चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Who is the most expensive player bought in IPL auction 2024? एक ऑक्शन हुआ है अभी रिसेंटली सऊदी अरब में, ठीक है, आईपीएल का, जहाँ पर पूछा गया है सबसे ज़्यादा एक्सपेंसिव प्लेयर कौन हुआ है। तो चलिए जान लेते हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पे दिए गए हैं चार नाम जो कि टॉप फोर हैं। आपको बता दूं ये टॉप फोर हैं, आपको बताना है इसमें सबसे ज़्यादा एक्सपेंसिव कौन है। ठीक है, तो सबसे ज़्यादा एक्सपेंसिव यहाँ पर है मिशेल स्टार्क। ओके, जिनकी बोली लगी है twenty four lakh seventy and seventy five thousand crore, जो कि बहुत ही बड़ी वैल्यू है एक। ओके, इनकी बोली लगी है इसमें और ये सबसे ज़्यादा एक्सपेंसिव प्लेयर बन चुके हैं अब तक के हिस्ट्री में, आईपीएल की हिस्ट्री में। तो चलिए हिस्ट्री में, ओके, अब चलिए बात कर लेते हैं कि इनको जो ख़रीदा है वो किस टीम ने ख़रीदा है। इनको जो ख़रीदा है वो ख़रीदा है के के आर ने, यानी कि कोलकाता नाइट राइडर्स।
जिसकी ओनर है एस आर के, यानी शाहरुख खान, फ्रेंचाइजी ओनर जिसे कह सकते हैं, एस आर के हैं, ठीक है। दूसरा है जूही चावला और उनके हस्बैंड जय मेहता। ओके, जय मेहता। तो ये इंफॉर्मेशन निकल करके आती है कोलकाता नाइट राइडर्स से। और ये लोग जो खेलते हैं नॉर्मली कोलकाता के के आर जो खेलती है वो ईडन गार्डन्स में खेलती है, ठीक है। ईडन गार्डन्स जो कि कोलकाता में है, ईडन गार्डन, ठीक है। इनका जो कैप्टन है वो है श्रेयस अय्यर। ओके, ये कुछ इन्फॉर्मेशन निकल के आती है मिशेल स्टार्क और के के आर से रिलेटेड। तो यहाँ पर सिर्फ हम क्वेश्चन को ही अटेम्प्ट नहीं कर रहे हैं, उसके साथ साथ उससे रिलेटेड जो ऑप्शन है, उससे रिलेटेड जो भी आंसर बनता है, उससे भी रिलेटेड इन्फॉर्मेशन को ग्रैब कर रहे हैं। तो सिर्फ ये करंट अफेयर की ही क्लास नहीं है, बाकी जनरल नॉलेज भी इसमें स्टैटिक आपकी नॉलेज भी आ जाती है, जो कि काफ़ी इंटरेस्टिंग बात है। देख सकते हैं यहाँ पर कुछ पिक्स दी गई हैं जिसमें प्रीवियस अभी हमने जो देखा था कि ऑप्शंस दिए गए थे, मिशेल स्टार्क सबसे पहले हैं जो कि ऑस्ट्रेलिया से बिलोंग करते हैं, जिन्हों जिनको जो है कोलकाता नाइट राइडर्स ने आ, लिया है, परचेज़ किया है, जैसे कह सकते हैं ख़रीदा है, ठीक है। इनका जो प्राइस है वो फाइनल प्राइस 24.75 करोड़। सेकंड नंबर पे जो है वो आते हैं पैट कमिंस। सबसे पहले, इससे पहले मिशेल स्टार्क से पहले टू थाउजेंड ट्वेंटी में जो थे वो थे पैट कमिंस थे, ठीक है, Sunrisers Hyderabad S R H if I am not wrong. तो ये सबसे ज़्यादा थे। अभी ये सेकंड नंबर पे आ गए हैं, ट्वेंटी पॉइंट फिफ्टी करोड़ की इनकी बोली लगी है। थर्ड नंबर पे आ रहे हैं न्यूजीलैंड के Daryl Mitchell, Chennai Super Kings ने सी एस के ने इनको ख़रीदा है चौदह करोड़ में। चौथे नंबर पे आते हैं हर्षल पटेल, ठीक है, जो कि पंजाब किंग्स द्वारा ख़रीदे गए हैं ग्यारह पॉइंट पचहत्तर करोड़ में, यानी इलेवन पॉइंट सेवेंटी फाइव करोड़ में इनको लिया गया है। और बाकी की लिस्ट यहाँ पे देख सकते हैं, सबसे ज़्यादा तो यह ही है।
सेकंड पे पैट कमिंस हैं, थर्ड पे डेरिल मिशेल है एंड फोर्थ पे हर्षल पटेल हैं। बाकी की डिटेल्स यहाँ पे दी गई हैं, ठीक है। जिनको हम समझ रहे थे कि काफ़ी ज़्यादा पैसों में लगेंगे, वो ये रचिन रविंद्रा, उनको 1.80 करोड़ में लिया गया है, ठीक है। बाकी इसमें और भी प्लेयर्स हैं, आप देख सकते हैं अल्जारी जोसेफ, इनको ग्यारह पॉइंट पचास करोड़ में लिया गया है, ठीक है। गैरल क्वेटजी को पाँच करोड़ में लिया गया है, शार्दुल ठाकुर को चार करोड़ में लिया गया है, ठीक है, इस तरीके से। एंड ट्रेविस हेड को लिया गया है सिक्स पॉइंट एटी करोड़ में। ये एक बोली लगी है आईपीएल में प्लेयर्स को लेने के लिए, तो उनके ये फिगर्स कुछ इस तरीके से दिए गए हैं, जो कि सारे के सारे खरीदे हुए, ये बिके हुए प्लेयर्स हैं, ठीक है। यहाँ पे लिस्ट है ऑल सोल्ड प्लेयर्स। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देख लेते हैं question number five, where will Khelo India Games 2023 be held? इसका करेक्ट आंसर होगा Tamil Nadu. Okay, capital is Chennai. Okay, and then it is going to be started from Jan 19 to 31st December, 31st January 2024. Okay, what is the age criteria to be a participant of Khelo India 2000 Khelo India Games? What is the age criteria? It is 17 years to 21 years only. Okay. Apart from this information, what is the scholarship amount of Khelo India Games? It is 5 lakh amount. जो पाँच लाख रुपए की राशि दी जाती है वही इनाम होता है इसमें, ठीक है। बाकी इसमें मेडल्स रहते हैं, जो स्कॉलरशिप अमाउंट है वो फाइव लाख रुपीज़ है। Apart from this, Khelo India Games 2023 youth games में, जो कि यूथ गेम्स के नाम से भी जाना जाता है, इसमें स्क्वैश को स्क्वैश को इंक्लूड किया गया है इस बार, इस बार, ठीक है। और इसमें ट्वेंटी सेवन टाइप्स के जो चैलेंजेस हैं या फिर कह सकते हैं कॉम्पिटिशन्स हैं, उनको इंक्लूड किया गया है, ठीक है। बात कर लेते हैं पिछली बार यानी 2022 का चैम्पियनशिप या खेलो इंडिया का खिताब जो जीता है 2022, ठीक है।
वो किसने जीता है? वो जीता है महाराष्ट्र। ओके, महाराष्ट्र, ये महाराष्ट्र ने जीता है और 161 मेडल्स में से 56 गोल्ड्स जीते हैं, ठीक है। Apart from this information, second number पे रही थी हरियाणा। कौन रही थी? हरियाणा। और थर्ड नंबर पे रहा था एमपी, मध्य प्रदेश। ये लास्ट ईयर 2022 की डिटेल्स मैंने शेयर करी है आपके साथ। अगर हम बात करें तमिलनाडु स्टेट के बारे में, तो मैंने कैपिटल आपको बता ही दी, वो है चेन्नई, ठीक है। यह सिक्स्थ लार्जेस्ट स्टेट बन जाता है पॉपुलेशन के नज़रिए से। किसके नज़रिए से? पॉपुलेशन के नज़रिए से। और इलेवेंथ लार्जेस्ट स्टेट बन जाता है किसके नज़रिए से? एरिया, एरिया के नज़रिए से। तो एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है रिलेटेड टू तमिलनाडु। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। इसका आंसर हो गया तमिलनाडु, ठीक है। अच्छा, एक चीज़ और, हाँ सॉरी, एक चीज़ और इसमें ऐड मैं करना चाहूँगा कि ये तमिलनाडु में होगा तो ये तो स्टेट का नाम है, बट कहाँ कहाँ होगा? 1 2 3 4, ये चार जगह होगा, ठीक है। और हम चारों के नाम जान लेते हैं। कैपिटल में होगा चेन्नई, मदुरई, कोयम्बटूर एंड त्रिची। ओके, चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Recently Kotak Mahindra Bank in collaboration with whom has launched India's first Kotak School of Sustainability.
तो यहाँ पे सस्टेनेबिलिटी की बात की जा रही है। Indian Institute of Technology Kanpur, ठीक है, तो इसका राइट आंसर होगा आईआईटी कानपुर। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Who has recently honoured the Indian Armed Forces with Golden Owl? Golden Owl का जो खिताब है वो इंडियन आर्म्ड फोर्सेस को, इंडियन आर्म्ड फोर्सेस को किस देश ने दिया है? ये गोल्डन आउल अवार्ड दिया गया है श्रीलंका द्वारा, ठीक है। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Which is the winning team of Vijay Hazare trophy? Vijay Hazare trophy को किसने जीता है 2023 में? ये जीता है हरियाणा ने। इसका right answer is Haryana. Next question is recently with whom has the National Skill Development Corporation signed on agreement to protect the rights of Indian workers? Indian workers के जो राइट्स हैं उनको आ, आ, उनकी रक्षा करने के लिए एक एग्रीमेंट साइन हुआ है एनएसडीसी और यू कैन से एक्रोनिम। इसकी फुल फॉर्म रहेगी नेशनल स्किल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन। ये रिसेंटली अभी एक साइन किया गया है, ठीक है, to protect rights of Indian workers. Sign किया गया है सऊदी अरेबिया द्वारा, ठीक है, सऊदी अरब द्वारा किया गया है। तो फ्रेंड्स चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये एक लास्ट क्वेश्चन है हमारा, question number 10। Where has the Anand Vivah Act been implemented recently? Anand Vivah Act क्या है? सबसे पहले तो फ्रेंड्स इसके बारे में हमें पता होना चाहिए, ठीक है। It is related to Sikh community, Sikh. यहाँ पे जो मैरिज होती है वो इस एक्ट के अंतर्गत होती है। इसकी जो मतलब जो नींव रखी गई थी वो 1909 ब्रिटिश साम्राज्य के दौरान ही रखी गई थी, सन 1909 में। और रिसेंटली इसको जो है इम्प्लीमेंट कर दिया गया है, वो किया गया जम्मू एंड कश्मीर में। तो इसका राइट आंसर होगा जम्मू एंड कश्मीर। इससे रिलेटेड कुछ फैक्ट्स यहाँ पे देख लेते हैं। भारत में आनंद विवाह सिख विवाह अधिनियम सिख समुदाय के लिए महत्वपूर्ण महत्व रखता है। ऐस, यह एक ऐसा कानून है जो विशेष रूप से सिख विवाहों से संबंधित विवाह समारोह और कानून, कानूनी पहलुओं को नियंत्रित करता है। यह अधिनियम सिख विवाहों को कानूनी मान्यता और सुरक्षा प्रदान करने के लिए स्थापित किया गया था, जिससे सिख जोड़ों को अपने धार्मिक रीति रिवाजों और परंपराओं के अनुसार अपने विवाह को संपन्न करने की अनुमति मिलती है, जबकि यह सुनिश्चित होता है कि विवाह कानूनी रूप से वैध है। तो ये फ्रेंड्स इन्फॉर्मेशन आपको कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में जा कर के। ये वीडियो कैसा लगा, कोई भी क्वेश्चन मन में हो तो वो आप पूछ सकते हैं। किसी भी क्वेश्चन से रिलेटेड मैं उसकी एक्सप्लेन और डिटेल इन्फॉर्मेशन आपको देने की कोशिश करूँगा कमेंट सेक्शन में ही। ठीक है, तो यहाँ पर 10 क्वेश्चन हमारे कंप्लीट होते हैं। Thank you for watching. Please share and subscribe my channel. It is going better day by day with your love and support. Thanks, please cooperate. I will try to bring best daily current affairs in one liner or MCQ. Please subscribe, share, like and comment. Thank you.